नमस्कार साथियों, वेदांत क्लासेज के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। साथियों, आप सभी के लिए शानदार खबर है कि काफ़ी साथी परेशान हो रखे थे कि अगर एसआई को RAS भर्ती में शामिल कर लिया तो फिर हमारा क्या होगा। उन तमाम साथियों से मैं ये निवेदन करना चाहता हूँ, ये बात बताना चाहता हूँ कि जो दिक्कत आ रही थी आपको कि भाई आप RAS मेंस, क्योंकि देखो विद्यार्थी RAS और एसआई दोनों भर्ती बिल्कुल अलग है। RAS में आपको मेंस लिखना होता है, एसआई में मेंस लिखने की जरूरत नहीं होती। एक प्रीलिम्स की तरह एक एग्जाम होता है, फिर उसके बाद फिजिकल इंटरव्यू और डायरेक्ट ज्वाइनिंग मिल जाती है। <clears throat> अगर अच्छी रैंक है तो ठीक है, सिलेक्शन होता है तो ज्वाइनिंग मिलती है, डायरेक्ट नहीं मिलती। अगर शॉर्टकट तरीका अपनाते हैं तो फिर उसमें तो फिर मामला गड़बड़ हो जाता है, जैसे पिछली भर्ती को लेकर हो रहा है। अब बात करें अगर हम SI भर्ती की, तो ये RAS में तो है नहीं, तो SI भर्ती में होता क्या है वो थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ, जो क्योंकि कुछ विद्यार्थी नए भी जुड़े हैं जिनको SI भर्ती के बारे में नॉलेज नहीं है, और कुछ पुराने विद्यार्थी हैं जो पिछली बार कुछ नंबरों की वजह से वो रह गए थे, उनको भी मैं बता देता हूँ। वैसे तो आपको सबको पता है, SI भर्ती की अगर हम बात करें तो SI की भर्ती तीन चरणों में संपन्न होती है। कितने चरणों में संपन्न होती है? तीन चरणों में संपन्न होती है। पहला रिटन एग्जाम होता है, दूसरा फिजिकल होता है और तीसरा इंटरव्यू होता है। तीन चरण होते हैं। पहला चरण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की दो पेपर होते हैं, एक फर्स्ट पेपर होता है और एक सेकंड पेपर होता है। फर्स्ट पेपर की बात करें अगर हम, तो फर्स्ट पेपर होता है हिंदी का। इसका होता है हिंदी का होता है, और हिंदी के फर्स्ट पेपर में जो अंक होते हैं वो 200 अंकों का होता है और 100 क्वेश्चन आते हैं। कितने आते हैं? 100 क्वेश्चन आते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है और इस प्रकार ये 200 हो जाते हैं और 1/3 नेगेटिव मार्किंग होती है। क्या होती है? 1/3 नेगेटिव मार्किंग होती है और कम से कम 36% नंबर लाना अनिवार्य होता है। फर्स्ट पेपर की बात बता रहा हूं हिंदी वाले की। सेकंड पेपर होता है जीके जीएस का। इसका होता है जीके एंड जीएस का होता है। ये मतलब RS प्री का सिलेबस है सेम, कोई चेंज नहीं है। RAS का दो, चाहे एसआई का जो सेकंड पेपर जीके का है वो दो बात सेम ही है। तो RS प्री का सिलेबस है ये भी विद्यार्थियों। RAS का अलग रोल है। RAS में तो क्या होता है, 150 क्वेश्चन आते हैं, 200 नंबर का होता है, लेकिन यहाँ अलग है, यहाँ 100 ही क्वेश्चन आएंगे और प्रत्येक क्वेश्चन 2 नंबर का होगा, अर्थात 200 नंबर का पेपर होता है। ये भी कितने नंबर का पेपर होता है? ये भी 200 नंबर का पेपर होता है और इसमें भी 1/3 नेगेटिव मार्किंग होती है, 1/3 नेगेटिव मार्किंग होती है और 36% नंबर लाना अनिवार्य होता है।
दोनों में मिला के, यानी फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर, इसमें मिला के 40 प्रतिशत नंबर आना जरूरी है। कितना? 40 प्रतिशत नंबर आना जरूरी है तो ही आपका फिजिकल कॉल होगा, नहीं तो नहीं होगा। उसके अलावा दूसरी शर्त यह भी है कि मेरिट के ऊपर भी डिपेंड करता है, अलग अलग कैटेगरी की अलग अलग मेरिट आती है, उसके बाद में आपका फिजिकल कॉल होता है, वरना नहीं होता है। और फिजिकल होता है सौ नंबर का। कितने का होता है? सौ नंबर का होता है। लड़कों के लिए अलग होता है, लड़कियों के लिए अलग होता है, एक्स सर्विसमैन के लिए अलग इवेंट्स होते हैं और जो महिलाएं हैं उनके लिए अलग इवेंट्स होते हैं। वो तो अगर उस पर भी मैं एक अलग से आपको वीडियो बना दूंगा, भाई कौन कौन से इवेंट्स होते हैं, महिलाओं के लिए कौन से होते हैं, पुरुषों के लिए कौन से होते हैं, एक्स सर्विसमैन के लिए कौन से होते हैं, कितनी मीटर दौड़ दौड़ते हैं तो फिर कितने नंबर मिलते हैं, उसके ऊपर भी मैं जल्दी एक वीडियो लेके आ जाऊंगा। ठीक है, इससे पहले तो अगर हम बात कर लेते हैं सौ नंबर का होता है। फिर इसके बाद में जो रिटर्न में आपके जो नंबर आए हैं और जो फिजिकल में नंबर आए हैं, इन दोनों के बेस पर एक मेरिट बनती है और उसी आधार पर इंटरव्यू कॉल होता है। फिर आप जैसे इंटरव्यू कॉल में चले जाते हो तो इंटरव्यू होता है पचास नंबर का। कितने नंबर का होता है? पचास नंबर का इंटरव्यू होता है। अब पचास नंबर का जो इंटरव्यू है ना, होने के बाद में जब फाइनल मेरिट बनती है तो वो बनती है, एक तो ये जो चार सौ नंबर है ना फर्स्ट पेपर के, इसके चार सौ नंबर प्लस इंटरव्यू के पचास नंबर, यानी कि चार सौ पचास में से मेरिट बनती है। कितने में से बनती है? चार सौ पचास में से मेरिट बनती है। दूसरी बात करें अगर हम तो फिजिकल के नंबर नहीं जुड़ते क्या? फाइनल मेरिट में फिजिकल के नंबर नहीं जुड़ते हैं। फिजिकल के नंबर केवल वहां तक महत्व रखते हैं आपको इंटरव्यू तक पहुंचाने के लिए। मतलब रिटन एग्जाम दिया आपने, रिटन एग्जाम पास हो गए, उसके बाद में आप साक्षात्कार देने के लिए जाओगे तो उससे पहले आपको फिजिकल पास करना होता है। अब इन चार सौ पचास में से आप किसी भी कैटेगरी में आते हो, अगर तीन सौ से लेकर तीन सौ पचास के बीच में आपके पास नंबर आ जाते हैं तो आपको एसआई बनने से कोई नहीं रोक सकता। एसआई में भी अलग अलग पद होते हैं। एक तो प्रॉपर जो एपी वाली पोस्ट होती है, जैसे थानों में थानाधिकारी वगैरह लगता है वो। इसके अलावा आरएसी की पोस्ट इसमें मिलती है, एमबीसी में इसमें पोस्ट मिलती है, ठीक है। और आगे आगे बात करें अगर हम एसआई का क्या, किस प्रकार से एसआई बना जा सकता है, एसआई के लिए क्वालिफिकेशन वगैरह क्या होती है, तो ग्रेजुएशन होना जरूरी है। ग्रेजुएशन लेवल की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, इक्कीस साल की एज आपके पास होनी चाहिए, और अलग अलग कैटेगरी के लिए अधिकतम कितनी है, जैसे किसी के लिए अट्ठाईस है तो किसी के लिए तीस है, किसी के लिए पैंतीस है, तो किसके लिए पैंतीस होती है, किसके लिए चालीस होती है, जब भी विज्ञप्ति जारी होती है तो उस समय डिसाइड होता है। वैसे सामान्यतः मैं बता देता हूँ एस सी, एस टी और ओबीसी जो मेल होते हैं उनके लिए तीस होती है और महिलाओं के लिए पैंतीस होती है, ठीक है।
बाकी एक्स सर्विसमैन वगैरह रहे इनके लिए अलग है एज। तो ये चरण रहता है एसआई बनने का कि इस प्रकार से आप एसआई का पेपर को क्रैक कर सकते हैं। और देखो, अगर आप अच्छे नंबर लाना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा फोकस किस पे करना है आपको? हिंदी पे फोकस करना है। हिंदी पर 200 नंबर की हिंदी है। अब आप हिंदी में से कितने अच्छे नंबर लेके आ सकते हो, जितने अच्छे नंबर अगर आप लेके आओगे उतना ही सिलेक्शन के नज़दीक आप पहुंचोगे। दूसरी बात, अगर आप जीके वाला पार्ट मजबूत है तो आप ऐसा ही तो बनोगे ही, साथ ही में अगर उसके साथ कभी RAS का एग्जाम आप देते हैं तो RAS प्री आपका क्लियर हो जाएगा। और मेंस लिखने की अगर शैली आपकी अच्छी है तो मेंस भी निकाल लोगे और फिर आप क्या बन जाओगे विद्यार्थियों, RAS भी बन सकते हो, साक्षात्कार वगैरह वो पूरे चरण होते हैं, उसमें भी तीन चरण होते हैं, प्रीलिम्स, मेंस और फिर इंटरव्यू होता है। प्रीलिम्स के नंबर काउंट नहीं होते, उसमें मेंस और इंटरव्यू के नंबर ही काउंट होते हैं और उसी के बेस पर मेरिट बनती है और अलग अलग पोस्ट होती है, वो आपको मिल जाती है। तो कई मैंने ऐसे उदाहरण देखे हैं जो पहले एसआई बने, बाद में एसडीएम बन गए या आरपीएस बन गए, डीवाईएसपी बन गए विद्यार्थियों, ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं। तो आप भी अगर इस प्रकार से अगर तैयारी करते हैं, प्रॉपर तरीके से शेड्यूल बनाओ, प्रॉपर टाइम टेबल बनाओ, पूरा सिलेबस देखो, कौन कौन से टॉपिक है, उनको कौन सा टॉपिक आपका कमजोर है, कौन मजबूत है, किसको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत है, किसको कम पढ़ने की जरूरत है, तो इस प्रकार से आप तैयारी कर सकते हैं। एक सूचना हमारी तरफ से यह है कि हमारा Vedant Classes Ajmer के नाम से अजमेर में इंस्टीट्यूट है, ऑफलाइन इंस्टीट्यूट है, यहाँ पर हिंदी मैं खुद पढ़ाता हूँ और उसके अलावा हमारी पूरी टीम है, जीके वाला जो सेकंड पेपर होता है उसको हमारी पूरी टीम करवाती है। तो इस प्रकार एसआई का हम सेपरेट बैच चलाते हैं। जो भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अधिक से अधिक साथियों के साथ शेयर करो और आप या आपके मिलने वाले जो भी वास्तव में एसआई या RAS प्रीलिम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो Vedant Classes Ajmer के साथ जुड़ें और अपनी तैयारी को बहुत शानदार तरीके से मजबूती के साथ सिलेक्शन लेने की गारंटी के साथ आप हमारे साथ जुड़ें और अपना सिलेक्शन सुनिश्चित करें। साथ ही में अगर आप ऑनलाइन हमसे जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारा Vedant Classes official नाम से एप्लीकेशन भी बना रखा है, यूट्यूब चैनल भी बना रखा है और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जितने भी है उनके साथ आप जुड़ सकते हैं। और अगर आप हमारा जो एप्लीकेशन है इसको किस प्रकार से जुड़ सकते हैं तो गूगल प्ले पर जाएंगे तो आपको सर्च करना होगा, वहाँ पर Vedant Classes Ajmer इस टाइप का लोगो होगा, वहाँ जाके देखेंगे तो तमाम भर्तियों के कोर्स वहाँ पर रिकॉर्ड हो रखे हैं, आप वहाँ पर जाकर भी को ले सकते हैं। बहुत कम रेट में हमने उनको अपलोड कर रखा है विद्यार्थियों। तो ये सूचना आप तक पहुंचानी थी। आपको ये सूचना कैसी लगी? अच्छी लगी है विद्यार्थियों, चैनल को अधिक से अधिक साथियों के साथ शेयर करो और अधिक से अधिक सपोर्ट करने की कोशिश करो। Thank you मित्रों।